एक बहुत गंदा सा जोक मारूँ चला तुम लोग कौन सा रोकी लोगे मेरे तो recorded वीडियो है गाली दोगे तो comments में दोगे इंडिया में बास्मती राइस महंगा है और UK में डेकलें राइस महंगा है भाई 90 मिलियन का प्राइस टेक कोट किया है यहां पर आपके West Ham ने और उसको मैच करने के लिए आपकी Man City और Arsenal दोणों एडिचेटी का चोटी का जोर लगा रही है अब देखो यहां पर जब तक Arsenal थी रेस में तब तक लग रहा था कि सिर्फ Arsenal ही है तो लेई जाएगी लेकिन जब Man City उत्रीनर रेस में तब मैंने बोला भी था कि भाई यहां से situation Arsenal के लिए बहुत difficult हो जाएगी अगर Man City serious हो गई इस रेस में और फेब्रीजो रुमानों ने भी अपनी वीडियो में रेपोर्ट किया था कि Man City तब तक bid launch नहीं करेगी जब तक उनको नहीं लगता कि Declan Rice उनके project में interested है या फिर एक deal struck की जा सकती है West Ham के साथ और यहां पर कल पहली bid अपनी summit कर दी है West Ham को Man City ने price बताया जा रहा है नब 80 मिलियन प्लस 10 मिलियन का add-on डेविड ऑन्सीन की रिपोर्ट है जो भी आपकी screen के सामने भी आ रही होगी मैं पढ़के सुना तो exclusive West Ham have tonight received formal offer from Manchester City to sign Declan Rice hashtag MCFC proposing deal worth 80 million pound plus 10 million add-ons after second Arsenal bid of 75 million pound plus 15 million pound rejected last week hashtag AFC pursuit of main target ongoing at the rate athletic FC अब देखो मैंने सभी पढ़ दिये ठीक है है hashtag West Ham सब पढ़ दिये यहां पर जो दोनों deals है उनमें 5 million का फासला बता जा रहा है जो Arsenal ने अपनी overall amount present की वो भी 90 million थी जो आपकी Man City न overall amount पे की है अभी जो present किया है वो भी 90 million है लेकिन जो straight up front free है न वो Arsenal की 5 million pound कम है Man City के comparison में अभी तक West Ham की तरफ से इस offer के बाद कोई अभी action आया नहीं है जब मैं यह video record कर रहा हूँ अब देको अगर आप Man City की current team को देखोगे आप उनकी midfield को देखोगे आप कोगे Declan Rice की क्या जरूवत है यार Rodry उनके पास है ठीक है गुंडोगन चला गया कोवचिच वो लेकर आ गये है उनके पास Kevin De Bruyne भी है उनके पास Callan Phillips भी है जब आपके पास दो holding midfielder already है तो फिर आप एक और holding midfielder को क्यों लेकर आ रहे हैं अब इसके पीछे दो वज़े हो सकती है एक कीवोट कैलन Phillips को अफलोड करने की पूरी तैरी कर चुके है अमन बना चुके है और इसलिए Declan Rice को लेकर आया जा रहा है और यहाँ पर गुंडोगन के रोल में Declan Rice को फिट करने की कोशिश की जाएगी एक वज़य यह है कि वो आसनल ने जिस तरह का सीजन लास्ट येर प्रफॉर्म किया था और उनसे ही दो प्लियास ले जाकर उनने अपने आपको इतना स्ट्रॉंग पोडिशन में साबित कर लिया था कि मैंसीटी ये गैंबल नहीं खेलना चाहती कि आसनल अपनी मिटफील्ड में डेकलेंड राइस लाकर अपनी और टीम की परफॉर्मेंस अफग्रेड करे लेकिन आसनल के लिए सबस्वड़ी सरदर्दी पता इस पूरे सागा के बाद क्या होगी कि अभी तक वो थॉमस पार्टे को क्लब से पुछ करने के लिए विल्कुल रेडी थे और करी रहे थे और यहाँ पर एक उम्मीद लगाए बैटे के ते भाई डेकलेंड राइस आ जाएगा और उसके बाद हम रोमियो लावी और बाकी प्लेर्स के लिए चले जाएगे लेकिन अगर यहाँ पर डेकलेंड राइस हाथ से निकल जाता है तो फिर इस वज़े से आपके थॉमस पार्टे का फ्यूचर भी कहीं न कहीं एक अधर में लटक जाएगा और फिर मजबूर होकर शायद आसनल को थॉमस पार्टे को रोकना पड़े तो आप बोलो के चलो ठीक है जो भी उनके उपर लिगल एक्शन लिए जा सकते हैं जो भी उनके उपर केसे चल रहे हैं उसकी वज़े से इस वज़े से आसनल यहाँ पर पीछा चुडाना चाहती थी और उसके साथी साथ अगर आप यहाँ पर बात करो जूरियन टिंबर की केस में बी तो जूरियन टिंबर की केस में सेकंड बिड लॉंच जरूर कर दिये लेकिन आयेक्स का जो डिमांडिंग प्राइज है 40 मिलियन उसको अभी भी मैच नहीं किया है अब यहाँ पर आर्सनल ने सिर्फ एक साइनिंग अभी तक मेगा कंफर्म किये वो है काय हावर्ट्स की जबकि आप अगर लॉजिकल बेसिस पर सोचोगे तो काय हावर्ट्स की साइनिंग की कोई इतनी खास जरूरत नहीं थी क्योंकि आपके पास अगर देखो तो साका भी है जो उस पोजीशन में खेल सकता है आपके पास ओडिगाट तो आउट एन आउट नमबर टेन है उसके अलावा आपके पास अगर आप बात करो एमिल्स में थो भी आऊ गया पर यहाँ पर काय हावर्ट्स की साइनिंग कुछ इतनी नेसेसरी साइनिंग नहीं होने वाली थी लेकिन उनको मौका मिला उस पर उन्होंने पाउंस किया काय हावर्ट्स सबसे इंपॉर्डन चीज़ है कि कलब जोइन करना चाहते थे यहाँ पर डेकलें राइस के केस में अगर ग्रीन सिगनल मिला है सिटी को तो फिर आसनल की रहा बहुत मुश्किल होने वाली और फिर अगली बात अगला सवाल यह होगा कि इसके बाद आसनल का क्या होगा टारगेट होल्डिं मिट्फील्ड पोजीशन के लिए तो अभी तो रडार पर देखो कोई भी नहीं है बट कौन होगा इसकी अभी पुश्टी कर पाना थोड़ा मुश्किल है लेकिन मैंसिटी के केस में आप समझ सकते हो भाई मैंसिटी यहाँ पर कोई भी गैंबल नहीं खेलना चाहती और उनका यहाँ से जो लास सीजन उन्होंने अचीव कर रखा उसके बाद अगला टार्गेट यह कि इसको दुबारा दोहराना है इस सीजन के अंदर और यहाँ पर गुंडोगन गए हैं बारसलोना में बारसलोना ने अफिशली काल अनॉस्मेंट कर भी थी गुंडोगन की काफी अच्छी उनकी प्रेस कॉंफरेंस थी प्रेस कॉंफरेंस का मतला जो भी उनकी पॉब्लिक स्पीच दी वो काफी अच्छी थी उनकी बोला है कि मैंने मैंसी टी में वो सब जीत लिए जो मैं जीतना चाहता था लेकिन अब मुझे बारसलोना के साथ फाइनल खेलना है चैंपने लिग का और मैंसीटी की टीम हो अब देखो जब आप गुंडोगन जैसा प्लेयर साइन करके लेकर आते हो तो आप अपने टीम में एक मेंटालिटी मॉंस्टर साइन कर रहे हो और एक क्योंकि हम सबने देखा है मैंसीटी के लिए जब डिसाइसिफ फेज आता था प्रिम में लीग का या फिर कप कॉम्पेटिशन का गुंडोगन हैस ऑल्वेस यूनो स्टूड अप और आप यहां पर बात करो गुंडोगन के एक्सपिरियंस की तो बुंदस लिगा का एक्सपिरियंस है प्रिम मिली के एक्सपिरियंस है डेफिनिटली ही जर्मन इंटरनेशनल तो वो भी बहुत क्वालिटी एड करता है और अब बार्सरोना की जो मिटफील्ड तयार होके खड़ी होई है आपके पास फ्रेंकी डियो मैं बहुत है हैं तो लोग आदाजा अनुमान लगाने की क्योश्य करने के हो सकता है कि योकव केजिटल कर और यहां पर फ्रेंक कर सकति अब इतने दिन से जब मैं यह चीज बोल रहा था कि अगर बा टैम करने प्राइमरी आभजेक्टिव्स हाशल करने वहाइन प्राइमर sellable asset को बेचना पड़ेगा और midfield के अगर आप बात करो इतना overcrowded midfield जो बार्सलोना का हो जाएगा अगर केमिक आ जाता है तो तो फिर उस case में या फिर ब्रोजोविच क्योंकि देखो ब्रोजोविच भी link है I'm not saying कि सिर्फ केमिक है ब्रोजोविच के भी links आ रहे हैं आपके ब्रोजोविच की डिले वो अलनसर के साथ अभी भी confirm नहीं हुई है तो ब्रोजोविच अभी decision नहीं ले पाएं कि उनको Saudi जाना है या फिर उनको Europe में रहकर अपनी football continue करनी और अगर Europe में रहना है तो क्या Barcelona आना चाहते हैं वो बार्सा fanbase हो तयार है ब्रोजोविच को accept करने के लिए एक quality player है हमने भी Champions League के फैनल में देखा भी था what kind of a quality he possesses बट यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल है कि अगर आपके सामने दो option रखे हुए है एक तरफ यौकवा केमिक और दूस तरफ ब्रोजोविच तो आप किसको prefer करोगे I think most of them would prefer केमिक over ब्रोजोविच and it is because of the reason कि केमिक can also play as a right back जिस role में आपको एक player की जरूरत है क्योंकि आप अराहो या कुंडे को out of position हर match में खिला नहीं सकते प्लस यहां पर अगर आप buskets वारे role की बात करो और buskets जैसा intelligent gameplay और अच्छा game reader अगर कोई है तो that is किमिक तो यहां पर किमिक की signing के लिए उम्मीद लगाए बैटी है वार्सनों लेकिन जैसे मैंने का कि अगर Frankie deong market में available होते तो already links आने लगे हैं तो यह फ्रेंकी deong के लिए वापस से push करेगी Manchester United और मतलब यह वाई वाली चीज है कि आप एक relationship में थे और उस relationship में होकर आपको बहुत गाली वाली पड़ी और बहुत टॉक्सिक हो गया था relationship लड़की तो move on कर गई लेकिन आप अभी वहीं अटके हुए आप अभी आप उम्मीद में बैठे हुए कि चलो ठीके एक नएक दिन तो वापस आईगी सेम अभी United fans के साथ है मेरे जैसे जो Frankie deong की रहा पिछले साल से देखे जा रहे है Frankie deong आ नहीं रहा है तो उस केस में वो चाहेंगे कि अपनी balance sheet maintain करने के लिए वो एक अच्छे player को sell करे जहां से पैसा generate हो तो that is Frankie deong और अगर United के पास option आया कि Mason Mount या Frankie deong भाई Eric Tenhak won't think twice before sanctioning the deal of Frankie deong और क्योंकि Mason Mount का नाम आई गया है तो Mason Mount के केस में भी आप यही बोलोगे कि देखो अब जो कल रिपोर्ट साही है न उसके हिसाब से Mason Mount ने पोचिटीनो को बोला है कि अगर डील नहीं होती है confirm United के साथ तो मैं pre-season टूर पर जाने को तयार हूँ और मैं अपना जो season है वो पूरा 100% commitment देखकर आपके साथ complete करने को तयार हूँ लेकिन अब Chelsea fans इस पूरे Mason Mount के सागा के बाद Mason Mount को accept करेंगे या नहीं ये सबसे बड़ा सवाल होगा क्योंकि एक ऐसा player जो कि आपके academy से निकल कर आया है अगर वो player आपके साथ अपना long term future नहीं देख रहा है और अगर आपके club को disrespect कर रहा है और आपके fanbase वाली feelings को भी disrespect कर रहा है तो फिर क्या fanbase उसके साथ खड़ा होगा और क्या अब उस level पर support कर पाएगा जिस level पर last year तक Mason Mount को support किया गया था तो शायद इसमें से बहुत सारे लोग बोलेंगे नहीं अब हम Mason Mount को उसकी हरकतों के जैसे नहीं कर सकते उस level पर support लेकिन एक बार जब season शुरू होगा ना और अगर Mason Mount तीन-चार performances ड्रॉप कर दी Chelsea के लिए और Chelsea जीतने लगी matches तो सारा fanbase भूल जाएगा and they will happily accept Mason Mount back into the system लेकिन हाँ यहाँ पर United फ्रेंकी डियोंग के डील के लिए तो बिल्कुल भी आप अगर बोलोगे तो वो acceptable ही नहीं क्योंकि यह चीज possible उपना बहुत मुश्किल है लेकिन यहाँ पर Mason Mount के case में जरूर United चाहती है कि भाई डील स्टक हो जाए जिसे कि अपनी पहली प्लेयर्स की बट ऐसा कुछ समझ में नहीं आ रहा कि हो पाएगा और यहाँ पर बाकी देखो Mbappé के ऊपर और बाकी सारे प्लेयर्स के ऊपर ऐस सच कोई खासी अपडेट है नहीं Madrid चाहती Mbappé को साइन करना Mbappé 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 के लिए खेलना चाहते है PSG बेचना चाहती है लेकिन एक जगह जहां कर यह सारी गाड़ी रुख जाती है वो है price tag अब Madrid सोच रहे कि 150 से लेकर 200 million के बीच में price tag सेट कर लो और हमें बेच दो तुम्हें बहुत highly benefit भी हो रहा है यहाँ पर और यहाँ पर PSG करें नहीं भाई हमें 200 million चाहिए Mbappé के लिए अब 200 million में सबसे बड़ी main वज़ा है कि Mbappé खुद 100 million demand कर रहा है PSG से कि हमारा जब contract हमने sign किया था तो बोला गया था कि 2024 तक जो भी होगा उससे पहले अगर बेचते हो तो आपको बोनस देना पड़ेगा तो उसको देखते हुए PSG चाहती है कि जो बोनस अवाउंड है ना वो भाई मैड़िट से ही वसूला जाए क्योंकि ultimately एक वर्ड क्लास प्लेर जो की future तो यहां पर देखते हैं अब रियाल मेड़िट किस तरीके से रियक करती है मार्केट में और वह एमबापे को लेकर आप आते हैं या नहीं आप आते हैं मतलब बिल्कुल reverse order में चल पड़ेगी गाड़ी अगर यहां पर बार्सलोना को कोई एक holding midfielder sign करना होगा तो वह कौन सा होना चाहिए और अगर आपकी टीम एक ऐसी situation में फसी हुई है जहां पर आपको players offload करने और सबसे बड़ा पनाम अगर आप लिस्ट में एड करना चाहोगे तो वह किस player करोगे और आपके साब से क्या बार से बार्सलोना अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए कॉमेंट भी करिए अपने अपने फ्रेंड्स के साथ इस चैनल को शेयर करिए जिससे कि हम अपनी community और football fans की grow कर पाएं और आज रात में मैच है भाई कोवेट के साथ आपका इंडिया का तो वह मैच देखने के लिए जोड़ना मद भूलेगा अपने शोबित की चैनल पर football नुक कर फे वहां मैं भी रहूँगा और आई होप बाकी सारे लोग भी रहेंगे मैच एंजॉय करने के लिए मिलते हैं एक वीडियो में तो लिए गुडबाई टेक केर सायोनारा